ગુડ आफ्टरनून एवरीवन तो बच्चों, आज हम सेवन स्टैंडर्ड का गुजराती सीखेंगे। उसमें हमारा आज का टॉपिक है कोयड़ा उकेल समय। बच्चों, ये सिर्फ गम्मत ज्ञान है। खेलने के साथ खेलते खेलते हमें ज्ञान मिलेगा, हमें कुछ नया जानने के लिए मिलेगा। तो ये लेसन बहुत सिंपल है। उसमें सिर्फ हमें उकेल उख, मतलब कि उखाना जैसे टाइप के टॉपिक रहेंगे। તો બાળકો, આજે આપણે કોયડા ઉકેલ વિશે જાણીએ. તો જુઓ, નીચે આપેલા કોયડાનો ઉકેલ કરી સાચો જવાબ લખો તેમજ તે જવાબનું ચિત્ર પણ ચોંટાડો. बच्चों, चित्र आप चिपका भी सकते हो या चित्र आप ड्रॉ भी कर सकते हो. તો આપણે આજે જોઈએ પહેલો પોઈન્ટ, થાંભલા જેવા મારા પગ, मतलब कि थंबे की तरह मेरा पैर है। સુપડા જેવા કાન, मेरे कान भी बड़े बड़े हैं। सुपड़ा જેવા मतलब कि जो सूप अनाज हम साफ करते हैं ना, उसकी तरह हमारा कान है। ધમ ધમ કરતો ચાલતો હું, મારો કાળો વાન, मतलब मैं चलता हूँ तो धम धम आवाज़ आता है, धरती को हिला देता हूँ। અને મારો વાન કાળો છે, मतलब कि मेरा शरीर पूरा काला है। तो बच्चों बताओ मैं कौन हूँ? तो बच्चों ये है हाथी। बच्चों ये कौन है? हाथी। तो यहाँ हाथी का चित्र बनाओ या चिपकाओ। अभी हम देखने वाले हैं नेक्स्ट पॉइंट, લાંબી ડોક પણ નથી ઊંટ, દીપડો નથી તો એ ટપકા ખૂબ, મને જોઈને થશો તાજુબ, પ્રાણીઓમાં હું ખૂબ ઊંચું। कि मेरी डोक बहुत लंबी है फिर भी मैं ऊँट नहीं हूँ। मैं लंबी है मेरी डोक फिर भी मैं ऊँट नहीं हूँ। દીપડો નથી તો એ ટપકા ખૂબ, मतलब कि દીપડો પણ નથી તો એ ટપકા भी बहुत है। મને જોઈને થશો તાજુબ, मुझे देख को आपको तजुब लगेगा, अजीब लगेगा। પ્રાણીઓમાં હું ઊંચું છું, मैं प्राणियों में सबसे ऊंचा हूँ। तो बच्चों बताओ मैं कौन हूँ? तो बच्चों मैं हूँ जिराफ। बच्चों आप लोगों ने जिराफ देखा होगा, बहुत ऊंचा है, उसकी डोक भी ऊंट की तरह है और उसके शरीर पे टपके हैं येलो येलो या ब्लैक ब्लैक। तो ये जिराफ है। क्या है? जिराफ। હવે આપણે જોઈએ ત્રીજો પોઈન્ટ, ઝાડ છાપરે કૂદા કૂદ, मतलब कि जो पेड़ है पेड़ से छपरे के ऊपर कूदा कूद मैं करता हूँ। કરું હું હુપા હુપ, મેં હુપા હુપ કરું છું, મેં આમથી તેમ જાઉં છું, તેમથી આમ આવું છું। દાંતિયા કાઢી કરું ચૂપ, मैं दांत निकाल के सबको चुप करता हूँ। मैं सबको हंसी मजाक करता हूँ, सबको चुप करता हूँ। માણસ જેવું મારું રૂપ, मेरा रूप मनुष्य की तरह है। तो बताओ मैं कौन हूँ? बच्चों बताओ कौन है? વાંદરો. વાંદરો એટલે બંદર. તો બંદરનું ચિત્ર અહીંયા લગાવો. बच्चों, बंदर हमें दिख हमें हंसाता है, उसके अलग अलग नखरे रहते हैं, वो मनुष्य की तरह बर्ताव भी करता है, तो सब लोग उसको देख के हंसते हैं और वो यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, यही उसका काम है, हुपा हुप करता है। अभी हम देखने वाले हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में है મારે માથે કેસવાળી, मेरे माथे के ऊपर केसवाड़ी है। ચહેરા પર છે મૂછ દાઢી, मेरे चेहरे पे मूछ और दाढ़ी है। જંગલનો રાજા કહેવાઉં, પશુ પંખીને મારીને ખાઉં। देखो उसके माथे पे केस वाली, केस वाली એટલે बाल है, लंबे लंबे बाल है। ચહેરા પર છે મૂછ દાઢી, उसके चेहरे पे मूछ और दाढ़ी है और वो જંગલનો રાજા કહેવાય છે, એને જંગલનો બધા રાજા કહે છે. પશુ પંખીને મારીને ખાઉં, पशु पक्षी को मार के खाते हैं। बताओ मैं कौन हूँ? તો બચ્ચો, કોણ છે જંગલનો રાજા? કોણ છે? તમને બધાને યાદ છે? ઓકે, જંગલનો રાજા છે સિંહ. તો બાળકો, અહીંયા સિંહનું ચિત્ર લગાવો. તો બાળકો, આ કોયડા ઉકેલ તમને સમજ પડી હશે, તમને મજા પણ આવી હશે, કારણ કે એમાં ગમ્મત સાથે જ્ઞાન છે. તો બચ્ચો, એવા ચાર પાંચ કોયડા ઉકેલ તમે તમે તમારી રીતે કરજો. જો એક કોયડા ઉકેલ મેં તમને કહું છું કે લાંબો છે પણ નાગ નહીં, मतलब कि लंबा हूँ फिर भी मैं नाग नहीं। और तेल चढ़े हनुमान नहीं, मेरे में तेल भी चढ़ता है फिर भी मैं हनुमान नहीं। तो बताओ मैं कौन हूँ? बच्चों, ये लंबा है लेकिन मैंने आप लोगों को सिर्फ एक दो लाइन एक्सप्लेन किया है उदाहरण के हिसाब से, एग्जाम्पल के हिसाब से। तो आपको भी एक दो और ऐसे ढूंढ के लिखना अपनी नोटबुक में होगा। तो मेरा बा सॉरी मैं हनुमान नहीं हूँ फिर भी मेरे में तेल चढ़ता है और मैं मैं काला हूँ, मैं लंबा हूँ फिर भी मैं नाग नहीं हूँ। तो बताओ बच्चों मैं कौन हूँ? तो ये है हमारा बाल, जो बालों में हम तेल भी लगाते हैं तो वो हनुमान तो है नहीं, वो लंबा है काला है फिर भी वो नाग नहीं है। तो उसी तरह मैं एक आप लोगों को ये एक्सप्लेन किया हूँ मैंने एग्जाम्पल के हिसाब से, सिर्फ दो ही लाइन, वो भी बहुत लंबी है। तो उसी तरह आप लोगों को भी एक दो एक दो आपको और ढूंढना है और अपने अपने नोटबुक में बनाना है, लिखना है। उसी तरह ये भी आप लोगों को नोटबुक में लिखना है। तो बच्चों, ये सिर्फ खेल गम्मत के साथ पढ़ने का एक कोयड़ा उकेल था, तो आप लोगों को ये समझ में आया होगा। Okay, thank you.